जहिन दोस्तों, वेल्कम टो आईएस विधारी मोहन इन असोसियेशन विद स्टेडी टेबल, एक्चुली हमारा जो आज के दिन हम जो ऑनलाइन एजुकेशन के लिए जो प्लैटफॉर्म बनाया है वो स्टेडी टेबल चैनल है, तो उसी से रिलेटेड अब आज हम टॉपिक के ऊपर डिसकस कर रही है, जिसका नाम है बर्बाद होता श्रिलंका और भारत की बढ़ती टेंशन, बर्बाद होता श्रिलंका और भारत की बढ़ती टेंशन, अब ये मामला क्या है, इसके ऊपर डिसकस्शन करें, उससे पहले छोटी सी एक रिक्वेस्ट ही है, कि अगर आ करें सब्सक्राइब करें शेयर करें बेल आइकन जरूर गबाएं ताकि मेरी ये वीडियो आप तक पहुंच सकें दूसरा दोस्तों अगर आप मेरे अगर आप या आपका कोई जानकार एस यूपी एस सी पीसी एस या सेंटरल यूनिवरसिटीज में एंटरिंस एक्जाम की त कर सकते हैं इसके साथ ही अगर आप प्रिप्रिशन पेड कोर्स से करना चाते हैं तो 500 रुपीज पर मत से आप अपनी यूपी सी की तैयारी शुरू कर सकते हैं नीचे दिये गए नंबर पर कॉल कीजिए और जल्दी से जल्दी हम से चुड़िए अब आ जाते हैं टॉपिक हैं और बड़े बड़े उनके अंदर अलग-अलग लेवल की कंट्रीज हैं और ये जो दो बड़े ब्लोक्स हैं जो पिछले 100 साल से आपस में लड़ रहे हैं ये इनके लिए एक चारे के रूप में छोटी-छोटे देश काम आते हैं और इन छोटे-छोटे देशों के हमेशा इस समस्या से जूज रहा होता है जिसका एरिया चोटा है पॉपूलेशन चोटी है नौरवली वो और खासकर जो 1950 के बाद आजाद हुआ है वो जूज रहा है कि एक तरफ उसे अपना सोशल अपलिफ्टमेंट करना है कंट्री का डवलप्मेंट करना है वहीं दूसर तरफ दुनिया के अंदर ये जो बागडबिले हैं इनके इन्फ्लूएंस से बचना है ऐसी सिचुएशन के अंदर यहां पर एक देश भारत के पडोस में है और उसका नाम है श्रिलंका वैसे तो कई देश हैं लेकिन आगर यहां देखेंगे तो श्रिलंका एक ऐसी स्ट्र इन्फ्लूएंस मानता है इंडियन ओशियन के अंदर अपना इन्फ्लूएंस मानता है वो असलियत में अगर यहां श्रिलंका को अपने साथ लेके ना चले और श्रिलंका इंडिया की राइवल्री ग्रुप के अंदर शामिल हो जाए तो समझ लीजिए भारत के पसीदें छ आगे बढ़ाना पड़ेगा मैं इस चीज़ को इसलिए कह रहा हूं क्योंकि strategic location है और ऐसे में यहां श्री लंका इस टाइम पर एक बहुत बड़ी tension से गुजर रहा है बहुत बड़ी problem या situation से गुजर रहा है situation इस हद तक है कि अगर पेट्रोल देखा जाए तो पेट्रोल तो लगबग भूल ही जाए इंपॉर्ट करना ही बंद कर दिया गया है वहीं पेट्रोल की जो सप्लाई है वो लगबग लगबग बंद हो चुकी है दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे तो 400 ग्राम दूद का पैकेट जो है वो 790 शिरलंकन रुपीज का मिल रहा है अब आप सोच कर देखिए इसी तरीके से अगर आप देखेंगे चावल जो है वो राइस यानि चावल जो है राइस जो है वो 500 रुपीज पर केजी मिल रह है शिरलंकन रुपीज में इसी तरीके से अगर आप देखेंगे आलू जो है पोटेटो वो लगभग लगभग इस टाइम पर 200 रुपे किलो के आसपास पहुत चुका है वहीं अगर और भी दूसरी चीजें जैसे खादे महगाई दर जो है जो फूड इंफलेशन रेट है वो 25 परसंट के आसपास पहुत चुकी है यानि शिरलंका में लगभग लगभग हर चीज महगी हो चुकी है और हालात इस तरीके से बयान हो रहे हैं कि अपोजीशन लीडर अपोजीशन लीडर और इकोनॉमिस्ट जो शिरलंका के अंदर हैं हरशा डी सलवा उनका कहना ये है कि भाई इस टाइम पर शिरलंका जो है वो दिवालिया होने की तरफ बढ़ रहा है अगर ऐसा ही चलता रहा तो आयात निर्यात आयात रुक जाएगा जो बाहर से चीजे शिरलंका मंगा रहा है वो रुक रहा है रुक जाएगा यहां तक कि गूगल सिस्टम का भी इस्तिमाल नहीं कर पाएंगे क्योंकि पैसे तो दे नहीं पाएंगे गूगल को या जो भी उनकी पेड़ सर्विस जाएंगी और पूरा कंट्री कलाप्स कर जाएगा अब ऐसे सि पीजन को ढूंडेंगे के वाई इट इस हैपनिंग वाई इट इस हैपनिंग यह हो क्यों रहा है समझे और दूसरी तरफ हम उस चीज को ढूंडने की कोशिश करेंगे के असलियत में वट इस दा पॉसिबल सॉलुशन क्या हो सकता है हम इसमें वर्स्ट के सिनारियों को समझने की कोशिश करेंगे पॉसिबल सॉलुशन क्या है इसका वो समझने की कोशिश करेंगे और इसमें वेर इंडिया स्टेंट्स भारत कहां खड़ा है ये बताईए अब ऐसी सिचुएशन में आप सबसे पहले हम शुरू अगर करें कि रीजन क्या है देखो रीजन असलियत में यहां पर एक तो पॉलिटिकल एस्पिरेशन्स ओफ लीडर्स है अगर आप यहां पर देखेंगे तो पॉलिटिकल एस्पिरेशन्स ओफ श्रिलंकन लीडर्स और इस श्रिलंकन लीडर्स में राजपक्सा फैमली सबसे ज़्यादा रिस्पॉंसिबल है क्योंकि राजपक्सा फैमली के जो पॉलिटिकल एस्पिरेशन्स हैं उन्होंने पूरे के पूरे श्रिलंका को डुबो के रख दिया यह आपको दिखाई देगा कैसे 2008 तक तो अगर आप देखते हैं तो 2008 तक LTTE के साथ संघर्ष चल रहा था लिट्टे लिबरेशन टाइगर्स आफ तमिल एलम ये जो लिट्टे थे इनके साथ जब संघर्ष चल रहा था तो इंडिया जो है उसने लिमिटीड हैल्प की एन्डिया प्रोवाइड़े लिमिटेड हैल्प लेकिन चाइना ने चाइनाय हैल्प ओपन ले यहां तक की विक्ट्री प्रेड के अंदर दिखाई जाने वाले जो आमसे डेमिनिशन थे वो पूरे का पूरा चाइना का था यहां पर खुल कर सामने आया यानि यहां वो दौर था जब चाइनीज इंफ्लूएंस इंक्रीस्ट और जैसे ही चाइनीज इंफ्लूएंस बढ़ा जैसे ही चाइनीज इंफ्लूएंस यहां पर बढ़ेगा उसका सीधा सीधा असर ये था के असलियत में थ्रेट टू इंडियन इंट्रस्ट इंडियन ओश इंट्रस्ट्स इन इंडियन ओशियन इंडियन ओशियन के अंदर थ्रेट्स बढ़ रही थी वहीं अगर आप देखें तो इस चाइनीज इंफ्लूएंस को चाइना ने कहीं ना कहीं इकोनॉमिक कंट्रोल की तरफ मोड़ा और असलियत में इकोनॉमिक कंट्रोल की तरफ मोड़ा एक तरफ पॉलेटिकल एस्पिरेशन ओफ महिंद्रा राजपक्सा था महिंद्रा राजपक्सा था महिंद्रा राजपक्सा था कि भाई वो अपने इलाके सदन शिरलंका को डवलप्म करवाना चाहता था शिरलंका की डवलप्मेंट चाहता था और दूसरी तरफ चाइना शिरलंका के उपर एक अलग तरीके का इकोनॉमिक कंट्रोल चाहता था अब सदन शिरलंका की development में सब से important part जो था वो हमबन टोटा port सब जानते हैं इस चीज़ को हमबन टोटा port की development होगी यहाँ चाइना खेल कर गया और इसी खेल को शिरलंका समझ नहीं पाया अगर आप मोटे तोर पर यहाँ देखेंगे तो इसके अंदर आपको इधर यहाँ यह हमबन टोटा port दिखाई देगा यह सदन पोट हमबन टोटा है अगर आप इसे मोटे तोर पर देखें तो शिरलंका एक छोटा port है समझें शिरलंका एक छोटा देश है तो यहाँ जितना भी इस लेवल का ट्रैफिक है वो कॉलंबो पोर्ट अपने आप में एब्जॉब कर लेता है कॉलंबो पोर्ट में बहुत सारी बहुत्स खाली रहती है इतना ज़ादा ट्रेड डेस्टिनेशन ये कभी रहा ही नहीं नतीजा उसका यह हुआ कि हमबन टोटा पोर्ट को डवलप करवाया और सबसे बड़ी खास बात लोन लेके डवलप करवाया तो जिस कमपनी से हम चाहेंगे उसी कमपनी से आपको यह पोर्ट डवलप करवाना पड़ेगा और कमपनी का नाम था चाइना हारबर चाइना की कमपनीयों की खास बात यह होती है नॉर्मली लोन आता है लोन किसी भी देश में आता है उस देश के अंदर खर्च होता है उस देश के लोगों को इंप्लॉइमेंट मिलता है और वहां से वो देश तरक्की की तरफ बढ़ता है इंवेस्टमेंट इंडिया में भी आ रहा है लेकिन इंडिया जिस भी कंट्री से लोन अगर ले रहा है तो उस कंट्री की कमपनी को ही सारे ठेके देगा ऐसा पॉसिबल रही है और टर्म्स कंडिशन्स यह होती है कि मेक इंडिया करो इंडिया के इतनी परसेंट लेबर होन चाहिए ताकि इंडिया के लोगों का भी experience यहाँ पर बढ़े इससे क्या होगा कि एक तो इंडिया के लोगों को construction का experience होगा infrastructure development का experience होगा foreign countries के साथ काम करने का experience होगा उनके ethics values के बारे में पता लगेगा और वो पैसा इंडिया के लोगों के पास उनकी जेब में रहेगा तो वो खर्च भी इंडिया में करेगी चाइना ने क्या किया किया कि चाइना हारबर company इस port को बनाएगी और बाकी जितना भी infrastructure है सारा बताओ हम बनाएंगे लेकिन company होगी Chinese labor होगी वो भी होगी क्या Chinese इंजीनियर्स से लेकर बाकी जितना भी सब कुछ होगा वो Chinese होगा यानि आपक को डेट भी हो गया लेकिन country के common masses तक ये सारा पैसा तो return होकर चाइना चला गया और श्रिलंकन common masses को यहां पर इसका कुछ भी फाइदा नहीं मिला अब नतीजा क्या हुआ पोर्ट है पोर्ट हो गया फ्लॉप क्योंकि उस पर पूरे दो तीन साल में एक जहाज आकर खड़ा हुआ डॉक हुआ वो भी थोड़ी time के लिए हुआ और चला गया समान नहीं उतारा खाली पड़ा हुआ है बिलकुल खाली पड़ा हुआ है और debt सर पे रह गया यानि कर्ज देश के उपर है और सारा पैसा चाइना वालों ने कमाया आपके देश में invest किया आप ही के देश से वो develop किया और ले गया इंडिया के अमस्चिर लंका के अंदर कु और यह कहता है हमारी company आपके यहां आके business करेगी उसे concessions दे दो ताकि वो और ज्यादा business करेगी वो company mutual benefit पे होती है और अगर आप उस country company को control करने में कामियाब हो जाते हो तो आपके देश की तरक्की होती है इंडिया इसका best example है लेकिन और इसी के साथ IMF और World Bank जो हैं यह द आते हैं और economic institutions हैं तो यह भी अमेरिका के हिसाब से काम करते हैं लेकिन चाइना तो पका सूद खोर बनिया है चाइना पका सूद खोर बनिया है यह क्या करता है यह लोन दे देगा और सबसे वड़ी बात high interest rate होगा क्योंकि यह देगा ही उसको जिसको अमेरिका और IMF ने मना कर दिया अमेरिका ने मना कर दिया और सबसे बड़ी बात two times more than two times rate of interest होगा यानि अमेरिका IMF वर्ड बैंक जो भी देगा उससे double होगा और hard and harsh harsh जो है वो terms and conditions होंगी अब ऐसे में कोई भी देश कैसे उभर पाएगा यह बता लिए नतीजा उसका यह कि हर देश पर करजा है श्रिलंका के ऊपर भी करजा है और जादा नहीं अंधा दुन्द करजा बढ़ा बढ़ा के 26 बिलियन डॉलर का करजा श्रिलंका के ऊपर और यह उसके टोटल जीडीपी का 80% है और अगर इसका इंटरस्ट भी मिला लिया जाए तो वो अपने आप में बहुत ज़्यदा हो जाएगा और इसमें हाला की अमेरिका आई एम एफ जापान के बाद तीसरे चौते नंबर पर चाइना का नंबर आता है लेकिन चाइना का अप्रॉक्सिमेट फाइव बिलियन डॉलर का यहां पर करजा है जो उसे देना है और बाद में एक बिलियन डॉलर और ले लिया क्योंकि हालात खराब थे और करज लिये जा रहा है हालात यह हो चुके हैं शिरलंका के के बहिया इस टुंटिस बिलियन डॉलर में से 7.3 बिल 1.3 billion dollars पैसा देना है अब ऐसी situation में सोच कर देखिए ये तो हो गई करजे की बात अब एक तरफ तो तुम्हारे पास problem ये है दूसरी तरफ शिरलंका की problem ये है कि आप इसके अगर source of income को देखेंगे तो यहाँ पर आपको दो main source of income दिखाई देंगे एक तो होगा tourism, tourism पूरे GDP का 10% of GDP है जो अपने आप में बहुत ज़ादा है रही सही कसर tea export जो अपने आप में ये भी लगभग लगभग 10% of GDP है अब आप सोच कर देखिए 20% of GDP जो है सरफ दो sectors है अब जैसे ही कौरोना आया कौरोना ने tourism को खतम करके रख दिया और 90 से 95% तक इसकी income घट गई रही सही कसर tea export की अगर बात की जाए तो यहाँ पर जिसे कहते हैं stupidity stupidity of Raja Paksa family और यहाँ इसी लिए किसी एक family के उपर ज़्यादा dependent हो जाने के बाद देश का क्या बंटाधार होता है वो यहाँ नज़र आएगा यहाँ क्या बेवकुफी आई के असलियत में इन्हें समझ में नहीं आया और lack of research lack of research और political motivation politically motivated यह दो इनकी सबसे बड़ी problem और इसी वज़े से इन्होंने organic farming को चाइना के dominance में influence of चाइना में बढ़ावा दिया और चाइना को अपनी organic fertilizer की company के लिए कोई ना कोई ग्राहक चाहिए था और वो ग्राहक उसने शिरलंका की form में देखा अचा experiment आपने किये नहीं phased manner में कोई भी change होता है तो वो phased manner में होता है आपने वो phases देखे नहीं phases देखे नहीं phases के बारे में plan नहीं किया एक दम से आपने जो chemical fertilizer थे वो बेजना बंद कर दिया नतीजा क्या हुआ कि एक तरफ तो tea जो production था वो एक दम से drastically खतम हो गया और वहीं दूसरी तरफ आप देखेंगे tourism पहले खतम था यानि पूरी economy जो है वो 20% reduce हो गई रही सही कसर कोरोना की वज़े से other businesses के उपर भी पड़ा नतीजा क्या कि अच्छा कोरोना की वज़े से governments को लगवग दुनिया की सभी governments को एक तरफ तो welfare schemes चलानी पड़ी आज भी country जो इंडिया जो है वो उसने भी 6 महीने और extend कर दिया free राशन को कि जो free राशन है वो 6 महीने और बढ़ जाएगा कि अभी 6 महीने और आप free राशन ले सकते तो यह welfare schemes चलानी पड़ेगी दूसरी तरफ यहाँ पर कहीं न कहीं tax rebates दे दी एक तरफ आपकी income 20% reduce हो चुकी है दूसरी तरफ खर्चा 40% के आसपास आपको बढ़ाना पड़ रहा है यह मजबूरी थी के बढ़ाएं लेकिन income कम करना बेवकूफी थी ऐसी situation के अंदर यहाँ पर extraordinary conditions डवलप हो गई extraordinary conditions को हमेशा extraordinary leadership चाहिए leadership भी उसी level पर चाहिए होती है लेकिन यहाँ तो leadership थी ही नहीं यहाँ leadership के नाम पे सर्फ और सर्फ बेवकूफी थी अब ऐसी situation के अंदर यहाँ जो government थी वो कहीं न कहीं दुबारा से चाइना की तरफ जाने लगी है जो भी हालात खराब होते चले हालात यह हैं कि कहीं न कहीं एक तरीके के social crisis की तरफ सुरी श्रिलंका जो है वो economic crisis की तरफ बढ़ने लगा और जैसे ही economic crisis की तरफ बढ़ा इस economic crisis का outcome यह था यह इस economic crisis का result यह था कि जो श्रिलंका स्टार्टेड मूविंग टोवर्ड्स economic bankruptcy अब bankruptcy की तरफ अगर आप बढ़ाएंगे तो ओव्यस सी बात है economic financial emergency लगानी पढ़ गई और हर चीज की राशनिंग करने शुरू कर दी अब यहां हर चीज की राशनिंग करोगे तो यहीं से corruption और ज्यादा बढ़ना शुरू हो जाता है और जैसे जैसे corruption बढ़ता है situation worse होती चली जाती है दूसरी तरह financial emergency के चलते currency जो है वो अपनी starts losing credibility credit value या market value currency की जो market value है वो खतम होनी शुरू हो जाती है जिससे सीधा सीधा असर क्या होगा economic system collapse करेगा economic system क्या करेगा collapse करेगा और जैसे ही economic system यहां पर collapse करेगा पूरा system पूरे तरीके से ढह जाएगा और यहीं से system अगर ढहने के बाद अगर आप देखेंगे जब economic system collapse करेगा पूरी की पूरी अर्थ विवस्ता ढह जाएगी तो यहीं से social crisis शुरू होता है यहां शिरलंका के अंदर social crisis के जो इंटम से वो दिखाई देने लग गए क्योंकि प्रोटेस्ट्स स्टार्टेड एवरिवेर क्योंकि आप आपके पास तेल नहीं है जिसकी वजह से आपने पावर सप्लाई बंद करती पैट्रोल नहीं है तो गाडियां बंद economy ठाप होना शुरू हो चुकी पैट्रोल नहीं है या जिसे कहते हैं पैसे नहीं है तो आप पेपर इंपोर्ट नहीं कर पा रहें students के exam नहीं हो पा रहे short में कहने का मतलब है चारो तरफ से situations खराब होती जा रही है और यहाँ यह असलियत में एक opportunity होती है असलियत में जैसे ही protests शुरू होते हैं एक political crisis शुरू हो जाएगा और जैसे ही political crisis शुरू होगा यहाँ पर यह opportunity में convert होगा और यहाँ यहाँ इस opportunity के अंदर various players started entering into this mess started fishing into these trouble waters various big players start fishing in these troubled waters यानि कही ना कही यह opportunity होगी चाइना के अंदर to strengthen his grip over Chinese श्रिलंका निकोनोमी और अगर इसको grip मजबूत होती है तो एक तरफ यहाँ पर threat to threat to Indian security in Indian Ocean वही सीधी सी बात यह है पडोस में आपके चाइना बैठा हुआ है तो हालत खराब होगी दूसरी तरफ political crisis जब भड़ता है तो कही ना कही एक slogans of nationalism गूंजने लगते है और जैसे ही slogans of nationalism गूंजेगे तो यहाँ पर कोई ना कोई villain create होता है और श्रिलंका के अंदर जो villain है वो कही ना कही the millions are taken as villain in Sri Lanka by villain की spelling ध्यार नहीं आ रही ठीक है अब सोच कर देखिए यहाँ पर दुबारा से anti-Tamil sentiments को भड़काया जाएगा और जैसे ही anti-Tamil sentiments को भड़काया जाएगा migration शुरू हो जाएगा एक तरफ migration of Tamils to Indians Tamils to India शुरू होगा यानी Tamil refugee crisis दुबारा से इंडिया में शुरू हो जाएगा Tamil refugee crisis दुबारा से इंडिया में शुरू हो जाएगा और जैसे ही anti-Tamil sentiments ही sentiments शुर्लंका में शुरू होंगी anti-Shrilanka sentiments in sentiments in Tamil Nadu शुरू होंगी in Tamil Nadu शुरू होंगी और जैसे ही anti-Shrilanka sentiments Tamil Nadu में शुरू होंगी domestic politics का प्रेशर दोमेस्टिक पॉलिटिकल प्रेशर क्रियेट होगा प्रेशर ओवर इंडियन गॉर्मेंट होगा और इंडियन गॉर्मेंट के ऊपर एक पॉलिटिकल प्रेशर क्रियेट किया जाएगा तो क्रियेट प्रेशर ओवर श्रिलंका तू सेव दमिल्स यह सोच कर देखिए एक स्पाइरलिंग एफेक्ट होगा या दॉमिनल एफेक्ट होगा अब श्रिलंका के अंदर एंटी इंडिया सेंटिमेंट डवलप होगा एंटी इंडिया सेंटिमेंट डवलप होगा यह किर देखिओर रवश्च बान से पीजब एक्टिमेंट्थ इन आटीब यहा स्विर मेंट टीम ओ एफ ए एंटनियम अट्ष सॉरी लंका लोगा अट प्रवाणना श्रिलंका वजेह स स्विरिक्ट प्रेशर निल्क प्रवा इंट। और जैसे ही आम श्री लंकन एंटी इंडिया सेंटिमेंट लेगा चाइनीज पोजिशन इंडिया की टेंशन है पूरे के पूरे लॉजिक को दुबारा से एक बार समझ कर देख लीजिए अगर प्रियेट होगा तो अब्वेस्सी बात है सीदी सी बात है एक तरफ सोशल क्राइसिस होगा और सोशल क्राइसिस डवलप जैसे-जैसे होगा तो वहां पर प्रोटेस्ट स्टार्ट हो जाएंगे किसके अगेंस्ट कौर्रमेंट के चारो तरफ अब ये नहीं रहे और विरोधी सक्ता में ना आएं इसलिए राजा पक्सा फैमिली पूरी कोशिश करेगी कोई ना कोई sentiments बढ़का ने की तो ऐसे में सबसे बड़ा sentiment होता है sentiment of nationalism और जो sentiment of nationalism होता है उसमें nationalism का slogan देने के लिए एक विलन चाहिए विलन मिलेंगे तमिल के तमिलों के व एक तरफ तो refugee crisis होगा हमें उनको पालन पोशिल करना पड़ेगा हम कर देंगे लेकिन सीधी सी बात यह है जो तमिल नाडु के अंदर एंटी इंडिया सेंटिमेंट डवलब उसका क्या जब तमिल नाडु में एंटी इंडिया सेंटिमेंट डवलब होगा एंटी श्रिलंका से मदल्लाड का सेंटिमेंट डवललफ होगा तो वो लोग हमारी संट्र ओल्पनों में एक बार एंटी इंडिया का एक दो स्टेट्मेंट सब डए वहां के लोग एंडिया के एंगेंस्त트 हो जाएंगे चाहें प्रोटेस्ट शूरू हो इडिया बात ही नहीं कर पाएगा फस के खड़ा हो जागा टेंशन जबरबस्त क्रियेट हो जाएगी तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा या इसमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं टॉपिक कैसा लगा वो बताएं थोड़ा सा स्लो स्टार्ट इसलिए ता की कंस लेकिन एडिया के टेंशन को अगर आप समझेंगे तो बहुत सारी चीज़े आपको अलगी लेवल पर समझ में आई अभी के लिए इतना ही धन्यवाद